आप लोगों ने देखा होगा कुछ समय पहले यूनाइटिट किंगडम में यानि की बेटेट में पिधानमंत्री पत के लिए चुनाव हुए थे और उस चुनाव में लिज्टरस पिधानमंत्री बनी थी और इन्हों ने 6 सेप्टमबर 2022 को यूनाइटिट किंगडम की पिधानमंत्री का पद समाला था लेकिन 45 दिनों के अंदर इन्हों ने अपना इस्तीपा दे दिया है 20 अक्टूबर को इन्होंने अपना पिधानमंत्री पस से इस्तीपा दे दिया है और इन्होंने जो जनता से बादे किये थे इन्होंने ये खुद कहा है कि मैं उस बादे को पूरा नहीं कर पाई और इसलिए इस्तीपा दे रही है और इनके द्वारा कुछ कदम भी उठाए गये थे, एक मिनी बजट पेस किया गया था और इसमें टेक्स की बड़ोत्री की गई थी, महेंगाई पर रोक लगाने के लिए भी इन्होंने कई कदम उठाए थे लेकिन चुनाओ में उन्होंने बादा क्या किया था, टेक्स कम करेंगे और इसी को लेकर आप देखिए इनका बिरोध भी सुरू हुआ था और इने आखिरकार इस्तिपा देना पड़ा अब आप देखिए जिस से जिस बेटें से हम लोग भारत की तुल्ला करते हैं आपको लगता है कि भारत में यसा संभाव है कि हमारे पॉलिटिस्टियन यानि कि हमारे नेता अपनी जनता से वादा करें और उन्हें अगर वादा पूरा ना कर पाएं तो वो अपने पद से इस्तिवा देते हैं, कभी नहीं और यहीं राजनीती में नेतिकता कहते हैं, इसी को नेतिकता कहते हैं अब आने वाले समय में फिर से चुना होगा और देखते हैं कौन बनता है और इन्हें आप लोग लिटरस को अपनी स्क्रीन पर भी देख रहे होंगे इन्होंने रिसी सुनक को हराया था, और रिसी सुनक भारतिय मूलके है यानि कि इनके परिवार के संबन्द भारत से रहा है एक बार आप लोग युनाइटिड किंगडम देख लीजे देखिए यह हमारी प्यारी पितवी है इसमें आप देखेंगे यह हमारा प्यारा भारत है यहां से आप लोग युरोप जाईए यहां आप लोगों को युनाइटिड किंगडम देखने को मिल जाएगा और इसकी राध्धानी अगर आप लोग देखें तो क्या है लंदन इसकी राध्धानी है यहां बर्मिंगम हो, मैंचेस्टर हो यहां आप लोगों को सभी सहर देखने को मिल जाएगी यहां की राजभासा की क्या है राष्टभासा? अंग्रेजी है क्या है? अंग्रेजी है तो यह भी याद रखेगा और कुछ समय पहले आपने देखा होगा कि यहां की महरानी एलिजावेट दुतिये की डैथ भी हुई थी तो वो भी याद रखेगा उसका आरण भी वेटेन कापी चर्चा में रहा था एक कारण और रहा था वेटेन को पीछे छोड़कर हम लोग एकोनोमी में अर्थववस्था में पांच भी नंबर पर पहुंचे थे उस मामले में भी कापी चर्चा में रहा था लेकिन आप लोगों को हकीगत कुछ और ही है उसकी आप सभी जानते ही कि बेटेन में लगवफ 7 करोड की जनसंग्या है और हमारे देश में 140 करोड की जनसंग्या है तो 7 करोड से अगर हम लोग तुल्ला करते हैं तो यह तो अपने आप में नाइसाफी है अगर हमें तुल्ला करनी है तो किसे करिए हमारे पड़ोसी चाइना से करिए अभी हाली में आपने देखा है कि हंगर इंडेक्स आया हुआ है वैस्विक भूक सूचकांग उसमें आप देखे हमारी स्तिती कितनी बुरी बनी हुई है हमने अपने पड़ोसीओं से भी निचले इस तरफ है चलिए अलग टॉपिक है तो यहीं की बात हो रही राजनितिक उठाफटक चलना है लिज्ट ट्रस का पूरा नाम क्या है मैरी एलिजाबेट ट्रस इनका पूरा नाम है इनका जनम 26 जुलाई 1975 में कहां हुआ था इंग्लेंड की ओक्सपोर्ड में जॉन केनित और प्रेसीला मैरी टिसके घर में हुआ था लिज्ट ट्रस को कम उम्र में से ही उनके मद्द नाम से जाना जाता है उनके पिता लीर्स विस्विध्याले में सुद्ध गडित के एक एमिरेट से प्रोपेसर है और उनकी माता एक नरस सिक्षक और परमाडू नेरस्ती करन अवियान की सदस भी थी लिज्ट ट्रस ने 1996 में मेरिटन कॉलिज सिदर्शन राजनीती और अर्थ सास्त में पढ़ाई की हुई है दो बच्चों की मां भी है लिज्ट ट्रस लिज्ट ट्रस ने 2000 सन 2000 में फैलो अकाउंटेंट हग ओलेरी से साधी की उनकी दो वेटिया है 2004 से 5 के बीच लिज्ट ट्रस की सांसद मार्ग फील्ड के साथ एक्स्टर मैरिटल अफेयर भी रहा है हाला कि इस अफेयर के बाद भी ओलेरी के साथ उनकी साधी नहीं टोटी 2012 में ट्रस ने कहा था मैं इसाई धर्म और इंग्लेंड की चर्च के मुल्यों पर विश्वास करती हूँ लेकिन इसके बाद भी मैं निमेत रूप से धार्मेक नहीं हूँ और लिज ट्रस को हार का जरावी पसंद नहीं हार ना लेकिन इस बार आप दिखिए उन्हें हाटना पड़ा पीछे कहते हैं कि लिज ट्रस जब साथ साल की थी तब उन्होंने स्कूल के नाटक में पूर्ट पिधानमंत्री अपनी आइडल मार्गरेट थेचर का रॉल फिले किया था और लिज के भाई ने एक इंटर्वुई में बताया था कि उससे बच्पन से ही हार से सक्त नपरत है बच्पन में जब हम खेलते थे तो वह कहीं हार ना जाए और इसलिए खेल के भीच से ही वो भाग जाती थी हाला कि उम्मे के साथ उन्होंने इसे कमियों से पीछा भी चुड़ाया और कॉलेज के समय वो लिवरल डेमोक्रेट्स पार्टी से भी जुड़ी रही है वह कॉलेज में पढ़ाय के दौरान लिवरल डेमोक्रेट्स पार्टी के लिए पिचार करती थी और इसके अतरिक्त लिवरल डेमोक्रेट्स यूथ एंड इस्टूडेंट की राष्टी है कारकाडी की सदस भी रही है और उन्होंने चातिनेता के तौर पर लेबर पार्टी के लिए अधिक फिरचार किया लेकिन इसनाथक की पढ़ाय समाप्त होने की दौरान 1996 में उन्होंने डेमोक्रेट्स छोड़कर कंजर्वेटिव पार्टी में सामिल हो गई थी और लिच्टर्स ने 1996 से सन 2000 तक सैल के लिए कार किया है और इसी दौरार उन्होंने 1999 में एक चार्ट मेनेजमेंट अकाउंटेंट की रूम में यूगता हंसिल किये और इसके बाद सन 2000 में उन्होंने उनको केवल एंड वायलेस द्वारा निउक्त किया गया और फिर बाद में उनको 2005 में आर्थेक निदेशक के रूम में निउक्त किया गया और उन्होंने 4 मई 2006 को पहला चुनाव पारशत के तोर पर जीता और इसके बाद 2010 में वह पहली बार सांसत चुनी गई थी क्या सांसत चुनी गई थी अमारो उजाला निउज रेपोर्ट के मुताविक जिस समय लिटरस सांसत का चुनाव लड़ रही थी उस समय उनके पिता ने इनके लिए परिचार करने से इंकार कर दिया था क्योंकि टरस्ट कंजर्वेटिब पारटी इसे थी उनके पिता लेवर पार्टी को पसंद करते हैं लेकिन माने इनकी माने ट्रस्ट के लिए पिरचार किया था वहीं 2014 में उन्हें परियावार मंत्री भी बनाये गया था इसके बाद 2016 में नियाय सचिप बनाये गया उन्हें 2017 में ट्रेजरी फिर मुख का पद दिया गया फिर बाद में उनको 2019 में जिस समय बोरिस जॉंसन पिधान मंती बने तो लिज ट्रस को विदेश सचिप बनाये गया 2021 में उन्हें विदेश सचिप की रूम में सरकार में सबसे हाई प्रोफाइल नौपरियों में से एक को समाला तो यह सौट वायगराफी है किसकी लिज ट्रस की अब आप देखिए आंगे आने बाले समय मालू चलेगा कि कौन-कौन चुनाव लड़ता है पिधान मंत्री का और वेटन यानि की उनाइटिट किंग्डम का कौन पिधान मंत्री बनता है फिर से ग्रेट वेटन उत्तरी आईलेंड का उनाइटिट किंग्डम जिसे आर्थ आमतर पर आप लोग उनाइटिट किंग्डम यूके या वेटन की रोब में जानते हैं महादुई पीए मुख भूमी के उत्तरपश्चिन तर से दूर इउरोब में एक देश आपको देखने को मिलेगा और इसमें इंग्लेंड, स्कॉटलेंड, वेल्स, उत्तरी, आईलेंड आप लोगों को देखने को मिलेगा सामेले हैं इसमें और यूनाइटिट के इंग्डाम का कुल छेतफल अगर आप देखें तो 2,42,495 वर किलोमीटर में इसमें फैला हुआ है और यहां की अनुमानित जनसंख्या अगर आप देखें तो 63 मिलियन से अधिक है तो यह कहानी है बेटिन की और इस तरह का कोई देख अगर चर्चा में रहता है तो उसके बारे में एक सामान चर्चा जरूर कर लिया करिएगा जानकारी कुछ याद रखा करिएगा क्योंकि आप अगर किसी एक्जाम की तैयारी कर रहें तो आपकी परिक्षाओं में इस तरह की कुश्चन्स पूछे जाते हैं